आज हम आपको बरती उम्र या ओल लेज या किसी भी कारण से आपको नीज कम आती है या नीज नहीं आती है तो उसे ठीक करने की हमियोपैथिक की बहुत ही पावरफुल दवा के बारे में जानकाई दूगा जिसका रेगुलर परियोग करने से आपके नीज की प्रोलम बिल्क साहे लोगों को यह प्रोलम बिल्कुल से ठीक हो गई है तो वीडियो को पूड़ा देखें ऐसे ही नालेजबल वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और डिजी से संबंदित कोई भी जानकाई लेना तो रोज रात की 8-9 मैं लाइव आता ह उसमें आके अपना सवाल पूछ सकते हैं या कोमेंट बॉक्स में कोमेंट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं कि नमस्कार दोस्तो हमियोपेथिक एठ हों में आपकर स्वागट है मैं अविशेख कुमार आज हम । आपको बरती उम्र और लेज़् या किसी भी कारण से आपको निंद नहीं आती है या निंद कम आती है या निंद की प्रोल नहीं उसे ठीक करने के हमियोपैठी की बहुत ही powerful दबा के बारे में जानकाए जूँगा जिसका परियोग करने से आपको नीन की प्रोबलम बिल्कुल ठीक हो जाएगी या हमियोपैठी की बहुत ही अच्छी और कारगर दबा है और इस दबा का कोई भी side effect नहीं है यह दबा आपको राम बान की तरह काम करेगी और यह दबा आपको नीन की प्रोबलम जरसे ही ठीक कर जाएगी मतलब कि एक वाट ठीक हो जाएगा तो फिर यह प्रोबलम आपको कभी नहीं होगी दोस्तों बारती यह जी या ओल ले जी या किसी भी कारण से नीन्द नहीं आना या एक कॉमन प्रोबलम है या किसी भी बैक्टी को हो सकता है अब हम जानते हैं नीन्द नहीं आने के क्या क्या कारण हो सकते है टेंशन के कारण यदि कोई बैक्ति हमेशा टेंशन करता है या उसके कुछ सोचते रहता है दिमाग में कुछ ने कुछ चलते रहता है तो उस बैक्ति को नीन कम आती है सोने में अनियमेटता है यदि आप समय पर नहीं सोते हैं यानि कि दीन में जादा सो लेते हैं प्रोपर नहीं आती है उन्हें कभी भी निन अच्छी तरह से नहीं आएगी उन वैक्तियों को निन ना आने की प्रोब्लम बनी रहती है जो वैक्ति डिप्रेशन में रहते हैं उन्हें भी निन कम आती है उसे निन आती है तो तुरण तूट जाती है मानसी का अगहात, अगर कोई व्यक्ति किसी को धोखा दिया है, तो उसके कारण भी उसे निंद कम आती है, या निंद आती है, तो टूरन तूट जाती है यई किसी बेक्टी को बिर्णस में लॉस हुआ है या किसी बेक्टी को फैमिली में ज्यादा टेंसर है तो इस वज़ा से भी निंझ कम आती है या परोपर निंग नहीं आती है जो लोग अस्थमा या हाई बीपी की regular medicine का परियोग करते हैं उन्हें भी निन्ज पर आप नहीं आती है या उन्हें निन्ज रात में कम आती है दोस्तों यदि आपको किसी भी mental कारण या old age होने के कारण या किसी भी कारण से आपको निन्ज नहीं आती है तो और हमियोपेथिक दवा में निंज लाने की बहुत ही अच्छी दवा मैं बताने जा रहा हूं जिसका उपयोग करने से आपको पोड़ोपर निंज आ जाएगी और रात में आप चैन की निंज सोएंगे और इस दवा का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों आप हम जा आरा से वासी सी बनी रहेगी आपको हमेशा आलस आते रहेगा आप चिर-चिरा दिखने लगेंगे आपका मन चिरblesदा रहेगेगा आपका सर भारी भारी सर लगोगत में अहमेशा बना हुआ है तो आपको नहीं आपना की द्योब लचन दिखाई देंगे दोर्श्तों तीस बुन डालकर राच में सोने के आधे घंटा पहले इसका परियोग करना है दोस्तों यदि आपको निंज बहुत कम आती है तो इस दवा का परियोग और हाप का पानी में 20 बुन डालकर सुबह करना है और राच में हाप कब पानी में 40 बुन डालकर राच में सोने के आधे गंटा पहले इस दवा का पर्योग करना है और दुसरी दवा का नाम है काली फोस 6X यूज करने का तरीका चुखा नाम है रेस्क्यू रेमेडी 30 यूज करने का तरीका जारबून सुभा और चारबून साम में पर्योग करना है तो इन तीनों दबा का regular पर्योग करेंगे तो आपका निन जो नहीं आती थी वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और आपको निन आने लगेगी और आप चैन की निन शोएगे इन तीनों दबा का कोई भी side effect नहीं है बहुत साइब लोग इस दबा का पर्योग करके चैन की नि ये तीनों दबा इन्सोमेनिया यानि निन नहीं आने की बहुत अच्छी दबा है और इस दबा का कोई भी side effect नहीं है दोस्तों आपको धियान देने वाली बाद आप सराप का पर्योग बिल्कुल नहीं करें सोते टाइम राथ में चाय या कोफी का पर्योग बिल्कुल नही करें खाना भार पेट खाए और टेंशन नहीं लें दोस्तों इन सब परहेज के साथ आप दबा का पर्योग करेंगे तो आपको दबा बहुत जल्दी असर करेंगी और आपको निन की प्रोब्लम है वह बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी तो इन दबा का पर्योग करके अगर आपको निन नहीं आती थी तो आपको फिस दबा का पर्योग करने से आपको निन आएगी और आप आराम से सोएंगे दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कोमेंट शेयर सब्सक्राइब जरू करें यह वीडियो आपकी जानकारी के लिए बनाया गया जब लेने से पहले कोई नजिकी डाक्टर से सला लेकर इन जबा का पर्योग करें वीडियो देखने के लिए जन्माइब